सब्सक्राइब कीजिए जड़ी बूटी परिचय चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, Jadi buti Parichay चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक और वनौषधि के बारे में बताने वाले हैं जिसका नाम राल है। और ये जो राल होती है एक प्रकार का गोंद होता है, शाल के पेड़ का गोंद। और इसको जो है धुनी में, पूजा पाठ में और ये कई सारे रोगों में भी काम करता है। इसके बारे में आगे हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके नामों के बारे में बता देते हैं। इसको जो है राल बोला जाता है, इसका जो प्रसिद्ध नाम है राल है। इसके अलावा इसको रातजन या सिंधी धूप के नाम से भी जानते हैं। इसको धूना भी बोला जाता है और तपोली के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसके अलावा इसका एक नाम इसका जो होता है वो येलो रेजिन या रेजाइन के नाम से भी इसको जानते हैं। और भी अलग-अलग इलाकों के हिसाब से इसके कई सारे नाम हो सकते हैं। आप इसको किस नाम से जानते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, बात करें इसके परिचय की तो ये जो आप अभी देख रहे हैं ये एक प्रकार का गोंद होता है और जो शाल के वृक्ष से हमें प्राप्त होता है। इसका जो पेड़ होता है हिमालय, कश्मीर, देहरादून जैसे इलाकों में ये बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके पेड़ की जो लंबाई होती है बहुत अधिक होती है और इसके जो पत्ते होते हैं कोमल और फूल जो है सफ़ेद रंग के होते हैं। इसके पेड़ों को अगर चीरा लगाते हैं तो उसमें से एक प्रकार का स्राव निकलता है जिसे गोंद भी बोलते हैं और वो सूखने पर जो है ये राल के रूप में हमें प्राप्त होता है, जैसा कि आप यहाँ पर अभी देख भी सकते हैं। ये जो राल होती है ये हमें उसी पेड़ से प्राप्त होती है। इसके अगर स्वभाव की बात करें, इसका जो स्वभाव होता है गर्म व खुश्क होता है तीसरे दर्जे में। इसकी अगर मात्रा की बात करें तो इसकी जो मात्रा होती है एक से दो ग्राम तक की होती है। ये रोग और अनुपान के हिसाब से भी अलग-अलग हो सकती है, या आप अपने चिकित्सक के परामर्श अनुसार भी इसकी मात्रा को निर्धारित कर सकते हैं। दोस्तों, बात करें इसके उपयोग की तो यह जो औषधि है यह जख्म भरने वाली बहुत ही अच्छी और प्रभावशाली औषधि है। किसी भी प्रकार का कैसा भी जख्म हो, जले हुए का जख्म हो, फोड़ा हो, नासूर हो, किसी भी प्रकार का जख्म हो, उसको भरने के लिए ये बेस्ट औषधि है जो बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल कब्ज को दूर करने के लिए भी किया जाता है, यानी ये कब्ज को दूर करके आपके जो पेट की सूजन है या मांसपेशियों की सूजन है उसको भी कम करता है। सूजन में इसका प्रयोग होता है, फोड़ों के लिए इसका प्रयोग होता है। अगर फोड़ा पक गया है या पक नहीं रहा है, उसमें मुंह नहीं है, उस सभी प्रकार के फोड़ों को अगर पक गया है तो उसका जख्म ठीक करने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर नहीं पका है तो उसको पकाने के लिए भी इसका प्रयोग कर सकते हैं।
कच्चा फोड़ा जो इसका मुंह नहीं बनता या पकता नहीं है तो उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी मरहम बना करके अगर उस पर लगाते हैं तो ये बिना किसी दर्द के उस फोड़े को पका करके ठीक कर देता है। वहाँ पर जो भी कृमि या जो भी कीटाणु होते हैं उनको नष्ट करके यह बिल्कुल फोड़े को साफ कर देता है और जख्म को भी बहुत ही जल्दी भर देता है। ये इतनी प्रभावशाली औषधि है, इसका इस्तेमाल कई तरह के मरहम में किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल जो है जख्म को भरने के लिए तो किया ही जाता है, लेकिन ये खाने के लिए भी प्रयोग की जाती है। इसका कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। यह है वाजीकरण औषधियों का जो योग है उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अकेले भी अगर आप इसको वाजीकरण के तौर पर इस्तेमाल करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको इससे मिलने वाले हैं। और ये एक ऐसी औषधि है जिसका इस्तेमाल जो है आप लगाने और खाने दोनों के लिए कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से आप रक्त प्रवाहिका या अतिसार या शुक्रमेह जैसे रोगों को नष्ट करने के लिए भी कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल जो है तीन बार अगर दिन में इस जैसे एक ग्राम राल और दो ग्राम चीनी को अगर तीन बार दिन में लेते हैं तो ये सभी प्रकार के जो अतिसार, प्रवाहिका या शुक्रमेह, प्रमेह जैसे रोगों को नष्ट करने की बहुत ही अच्छी और सस्ती औषधि है। एक एक ग्राम की मात्रा इसकी दिन में तीन बार अगर लेते हैं या आप अपने चिकित्सक के परामर्श अनुसार भी आप इसको प्रयोग कर सकते हैं तो ये आपके अतिसार, प्रवाहिका, शुक्रमेह, प्रमेह जैसे रोगों को नष्ट करता है। यह शाल का गोंद होता है और गोंद जो होते हैं ज़्यादातर शरीर को पुष्ट करने वाले भी होते हैं, तो इसका इस्तेमाल आप जो है अपनी बल वृद्धि के लिए भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसका जो प्रयोग है वो धुनी के लिए भी किया जाता है। धुनी में इसका प्रयोग किया जाता है नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए। इसका धुना भी बनाया जाता है। वैसे इसका एक नाम धुना भी है, तो इसको आप ऐसे ही अगर आग पर डालते हैं तो इसमें से बहुत अच्छी सुगंध आती है। इसका इस्तेमाल जो है नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए किया जाता है। अगर आप इसको धुनी बनाना चाहते हैं, इसको धुनी के तौर पर प्रयोग करना चाहते हैं तो ये आप इसमें जो है लोबान और एक प्रकार का जो गूगल होता है अच्छी क्वालिटी का, उसको अगर मिक्स करके इसको धुनी के रूप में प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छी सुगंध और वातावरण को सुगंधित करने के लिए बहुत ही अच्छी धुनी ये तैयार हो जाती है। इसके इस्तेमाल से जो है आप नेगेटिव एनर्जी को दूर रख सकते हैं। आप में घर में आपके जो घर होता है उसके जो वातावरण में कीटाणु वगैरह होते हैं उसको भी नष्ट करता है। इसके साथ साथ आप इसका प्रयोग अन्य रोगों में भी कर सकते हैं। इसका जो ये आप राल देख रहे हैं, इसका प्रयोग अग्नि को जलाने के लिए भी किया जाता है। यानी इसमें जो अग्नि होती है बहुत अधिक मात्रा में अग्नि को पकड़ता है और जैसे ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उसी तरह से ये भी व्यवहार करता है। बहुत जल्दी आग को पकड़ लेता है और आग को बुझने नहीं देता। इसका इस्तेमाल जले हुए को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। किसी भी प्रकार का जला हुआ जख्म हो तो इस मरहम से आप इसको पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसकी जो मरहम होती है अलग-अलग रोगों के हिसाब से अलग अलग मरहम बनाई जाती है, जो आगे आने वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे। अलग अलग रोगों के हिसाब से इसकी मरहम कैसे बनाई जाती है, किन किन औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है, ये सभी बातें आने वाली वीडियो में आपको जानने को मिलेगी। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी हम उस वीडियो को डालेंगे तो उसका आपको पता चल सके। इसके और भी कई सारे प्रयोग हैं जो आगे आने वाली वीडियो में हम आपको शेयर करेंगे। इसका आप देख सकते हैं, ये एक प्रकार का गोंद है जिसमें एक अंदर से लेयर सी बनी हुई होती है और यह बहुत ही हल्का होता है वजन में। यह आपको किसी भी पंसारी की दुकान से मिल जाएगा, नहीं मिले तो आप हमसे संपर्क करके किसी भी प्रकार की या देसी जड़ी बूटियाँ या हमदर्द बैद्यनाथ जैसी अन्य कंपनियों की प्रकार की औषधियाँ आयुर्वेदिक मंगा सकते हैं। तो यह थी जानकारी राल के बारे में, या आप कहें शाल के गोंद के बारे में। जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए।
आज के लिए इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। ऐसे ही और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।